हेलो साथियों, नमस्कार, प्रणाम, दुआ सलाम। मैं हूं डॉक्टर लोकेश, आप सभी का स्वागत करता हूं अनअकैडमी पर। प्यारे साथियों, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स अलग-अलग क्लासेज में हमेशा कमेंट्स के माध्यम से कहते हैं कि फलाने यूट्यूब चैनल वाले ने ये कहा, फलाने ने ये video देख लिया सर, हमने आज हमने ये कर लिया, कि क्या अब नेट की वैल्यू रही है या नहीं रही। तो आज के इस video में मैं आपको बताना चाहूंगा कि अब जिस दिन मैं ये video शूट कर रहा हूं, ये video शूट कर रहा हूं मैं 23 अक्टूबर 2021, यानी आज के दिन तक की मैं बात कह सकता हूं कि आगामी समय में और आज के दिन क्या नेट की वैल्यू रही है या नहीं रही है, इसके बारे में बात करेंगे। अच्छा सुनो, और आप लोगों के सुझाव ना कमेंट्स में हमेशा आमंत्रित हैं कि आपके मन में क्या-क्या, अ, सवाल उमड़ते हैं, उनको आप कमेंट्स, अ, में लिख दिया कीजिए, ताकि मैं जब भी कमेंट्स को रीड करूंगा उनसे संबंधित वीडियोज आप लोगों के लिए बनाता चलूं। सबसे पहले मैं अपने परिचय दे देता हूं, अपना परिचय आपके सामने दे देता हूं कि मेरा नाम डॉक्टर लोकेश है। पीएचडी किया है मैंने, नेट जेआरएफ की एग्जाम को भी कई बार उत्तीर्ण किया है और यूनिवर्सिटी कॉलेज में पढ़ने पढ़ाने का भी मुझे अनुभव है। अब मैंने अपना परिचय क्यों दिया है, इसका सीधा कारण यह है कि मैंने इसलिए अपना परिचय दिया है कि भाई इस एग्जाम को मैं पास कर चुका हूं, पीएचडी किया है, यूनिवर्सिटी कॉलेज में पढ़ा है, इसलिए कहा है ताकि मैं जो बात बताऊं उससे आपको ये फील हो, आप कनेक्ट कर पाओ कि जो भी मैं बात आपसे कह रहा हूं वो आंकड़ों के साथ कह रहा हूं, तथ्यों के साथ कह रहा हूं। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखो यार, सीधी बात यह है कि आज जिस दिन तक मैं ये video बना रहा हूं उस दिन तक मैं कह सकता हूं कि जो भी व्यक्ति इस प्रकार की बातें कर रहा है कि नेट की अब वैल्यू नहीं रही, अब पीएचडी की वैल्यू हो गई है, नेट करना आवश्यक नहीं है, वो सभी लोग गलत कह रहे हैं। इस बात को मैं आपके सामने बिल्कुल कह सकता हूं, क्योंकि नेट की वैल्यू हमेशा रहेगी, अब आज भी है, आगे भी रहेगी। कारण समझ लो क्यों। कारण इसलिए कि भाई साहब नेट एक टेस्ट लगता है जिसमें नॉलेज को देखा जाता है कि स्टूडेंट में कितनी नॉलेज है। अगर मान लो इस एक बैरियर को हटा दिया जाए, सो तो समझो, अगर मान लो इस, इस बैरियर को हटा देंगे, नेट के बैरियर को, अरे जब तो हर कोई नत्थू खैरा ऐरा गहरा नत्थू खैरा प्रोफेसर बन जाएगा। अब ये हिंदुस्तान है, पैसे वाले लोग, अप्रोच वाले लोग बहुत हैं इस दुनिया में, वो अपनी अप्रोच और पैसा हर जगह इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे और अपने नाकाम मंसूबों में कहीं न कहीं कुछ प्रतिशत ही सही लेकिन सफल जरूर हो जाएंगे। इसलिए साथियों, ऐसे लोगों के नापाक इरादों और मंसूबों को खत्म करने का एक जरिया है नेट। आप इस बात से सहमत हो नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट से? तो कमेंट्स करके मुझे जरूर बताओ। ये तो चलो एक मजाक वाली बात हो गई। देखो प्यारे साथियों, नेट की वैल्यू हमेशा थी और आगे भी होने वाली है। देखो, और जहां तक जो लोग कह रहे हैं कि पीएचडी कंपलसरी हो गई है, भाई साहब पहले नेट जरूरी है, पहले एम, देखो क्या क्या चीजें जरूरी, एम ए, एम ए में कुछ परसेंटेज का क्राइटेरिया है, मैं बता देता हूं। अगर आप जनरल कैटेगरी से संबंधित हैं तो आपको पचास परसेंट, पचपन परसेंटेज चाहिए। अगर आप S T, S C, OBC, non creamy layer की बात कर रहा हूं, अगर ये हैं साथियों तो आपको 50% से काम आपका हो जाएगा। एक तो ये जरूरी है। अच्छा बात, सेकंड बात क्या है जरूरी? सेकंड बात जरूरी है नेट या फिर आपका स्टेट का स्लेट। उसके बाद में कहीं पीएचडी को मान रखा गया है। और अभी पीएचडी के ऊपर अगर आप चाहते हो कि भाई कंपलसरी है या नहीं है, इस तरह का मैं कोई अगर वीडियो आपके लिए लेकर आऊं तो नीचे कमेंट्स कर देना। देखो अभी पीएचडी पूरी तरीके से कंपलसरी नहीं की है, मैं आपको बताना चाहूंगा। कुछ जगह रूमर्स आए थे, उसको भी डिनाई कर दिया गया है कि यूनिवर्सिटी कैंपस में, जो भी केवल यूनिवर्सिटी कैंपस में, ध्यान रहे पीसीएस अगर एग्जाम लेगा तो ऐसा नहीं करेगा। मैं दोबारा से दोहरा देता हूं, जैसे कि अभी सपोज करो राजस्थान में आ, अभी थोड़े दिन पहले क्या हुआ था, अभी और आगामी एग्जाम भी आने वाली है कि राजस्थान में जो कॉलेज लेक्चरर है उसकी वैकेंसी आई थी, जिसको कंडक्ट कराया आरपीएससी ने। किसने कराया था, कराया था साथ उसको कंडक्ट कराया था आरपीएससी ने। अब मान लो कि आरपीएससी कोई एग्जाम ले रही है, इधर देखिए ध्यान से देखो आप, समझो यार, इसीलिए तो कह रहा हूं कि गलत चीजों के चक्कर में मत पड़ा करो आप लोग। देखो आरपीएससी यानी Rajasthan public service commission, RPSC ने कॉलेज व्याख्याता यानी असिस्टेंट प्रोफेसर की अभी आ, कुछ समय पहले एग्जाम करवाई है और आगामी समय में होने वाली है। अब यहां की योग्यता क्या है, ये लोग क्या योग्यता मानते हैं, या तो राजस्थान का स्लेट हो या फिर नेट हो, इधर देखिए, या फिर नेट पास हो। यहां पर आपको पीएचडी की आवश्यकता नहीं है। अगर आप जैसे मान लो कोई व्यक्ति है जिसने पीएचडी कर रखी है, दुनिया भर की किताबें लिख रखी हैं, और ये लोग क्या लेते हैं, टेस्ट लेते हैं। टेस्ट अगर वो टेस्ट में फेल हो गया तो रख रख अपनी पीएचडी को, रख अपनी जेब में रख, क्या फर्क पड़ता है। यहां पर तो जो दौड़ेगा वो ही सिकंदर कहलाए। कुछ एक अपवाद हो सकते हैं, जैसे यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर जो वैकेंसी आती है जो बहुत कम आती हैं, उनमें पीएचडी को वरीयता दी गई है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन जो 95% जो सिलेक्शन प्रोसेस है वहां से अभी कोई छेड़छाड़ अभी तक आज के डेट तक तो ऐसी नहीं आई है सुनने में। तो भाई नेट की एग्जाम की जो नेट की वैल्यू है हमेशा रहेगी और आप लगातार तैयारी करते रहिए नेट की यार, भटको मत आप। आपको बहुत सारे लोग भटकाने की कोशिश करेंगे, लेकिन नेट की ढंग से तैयारी करो। नेट की एग्जाम भी आ गई है, मैं आपको बता देता हूं कैसे तैयारी करो। आप चाहो तो मुझे Dr Lokesh Kumar Meena के नाम से सर्च कर लो अनअकैडमी पर, मुझे फॉलो कर लो वहां पे, मैं आपको बतला देता हूं कैसे आपको क्या करना है। देखो फ्री क्लास बता देता हूं, रोज दस बजे, कितने, टेन ए एम जेआरएफ तांडव चला रखा है मैंने आप लोगों के लिए, नाम ही बड़ा शानदार है ना, है ना। ये आ, शायद कब बनाया था मैंने ये जेआरएफ तांडव सीरीज कब शुरू की थी? वैसे ये दस बजे क्लास में ना हमेशा से जब से मैंने अनअकैडमी ज्वाइन किया तब से मैं था, लेकिन शिवरात्रि महाशिवरात्रि से मैंने जेआरएफ तांडव सीरीज का नाम रख दिया है। ये रोज दस बजे यहाँ पर पेपर वन पढ़ाता हूं मैं अनअकैडमी पर, फ्री वाली क्लास में आप आओ तो डेली देख सकते हो। अच्छा पहली क्लास देखो ना तो LOKESH11 कोड लगा लेना ये वाला, इससे क्या है कि आपकी सारी क्लास फ्री हो जाएंगी। रोज पढ़ाता हूं दस बजे, आप आ जाया करो, डेली क्लास होती है मेरी अनअकैडमी स्पेशल पर, ठीक है साथियों। और हिंदी साहित्य भी पढ़ाता हूं, दोनों चीजें।
अगर आप पीएचडी करना चाहते हैं, best topic, best proposal, best research, interview, अगर आप इनके बारे में हेल्प चाहते हैं तो मैं आपकी डायरेक्ट हेल्प कर दूंगा। रेफरल कोड आपको LOKESH11 लगाना पड़ेगा। ये टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आप मुझसे संपर्क बना सकते हो। तो ये अनअकैडमी का ऐप है, डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद में मोबाइल नंबर डालना है, फोन नंबर डालना है, ये पहले दिन का प्रोसेस है केवल। और उसके बाद में आपको प्रोसीड टू पेपर क्लिक करना है। यहाँ पर साथियों आपको बतला दूं, नेट सेलेक्ट करना है, सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है, गेट Subscription पर क्लिक करना है। जैसे गेट Subscription पर क्लिक करोगे, बीच में मुझे फॉलो कर लेना Dr. Lokesh Kumar Meena के नाम से, और वहां पर साथियों आपको पेपर वन और पेपर टू दोनों पढ़ाया जाए। हम आपको पूरा paper one plus paper two दोनों लाइव क्लास होंगी, सभी सारे क्लासों के नोट्स मिलेंगे, सारे क्लासों के मॉक टेस्ट होंगे, ये सब चीजें आपको LOKESH11 रेफरल कोड लगाने से प्राप्त हो जाएंगी। तो paper one commerce, English, history, education, geography, ऐसे तमाम सब्जेक्ट्स की चीजें साथियों आपको मिल जाएंगी। ओके, ये बात आप ध्यान रखना, ये सारे सब्जेक्ट की हम लोग तैयारी करवाते हैं। तो आप रेफरल कोड LOKESH11 लगा लेना, प्लस की क्लास ज्वाइन कर लेना। आइकॉनिक थोड़ा एडिशनल है जिसमें आपको पर्सनल कोच और कुछ एडिशनल चीजें मिलेंगी। प्लस में आपको पेपर वन कंप्लीट करवाते हैं हम लोग, पेपर टू कंप्लीट करवाते हैं। ये दोनों की लाइव क्लास होंगी, इन दोनों के नोट्स मिलेंगे आपको हमारे हाथ से लिखे हुए, और इसके अलावा मॉक टेस्ट और सारी चीजें आपको टेस्ट सीरीज वगैरह देख। Okay guys, thank you so much. LOKESH11 code आपको यहाँ लगाकर अप्लाई करना। उसके बाद में आप यूपीआई, डेबिट कार्ड, ईएमआई के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। ये, ये अंतर है आइकॉनिक और प्लस में। Thank you so much for coming, और इस video को लाइक कर दीजिए और चारों तरफ इस video को शेयर कर दीजिए। Thank you.